यूटूब के लेटिस्ट वीडियोज, ब्रेक आउट स्टॉक्स और जो कुछ भी मैं यहां सेयर नहीं कर पा रहा हूँ, साथ साथ स्टॉक मार्केट ये लेटिस्ट न्यूज के लिए टेलिग्राम चैनल को जरूर जोईन करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, स लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बहने से पहले पताते हैं, हम यहां पर आपको स्टॉक्स बताते हैं, आप अपना खुद रिसर्च जरूर करें, क्योंकि स्टॉक मार्केट काफी वोलेटाइम होता है, लोंग टर्म में सेयर्स उपर जाएंगे, नीचे आएंगे, जैस आपकी हैं, थróक साथ वालेट में वहनटते हैं, दो यहां से उपर मूब करता हैं, तो यहां से उपर करता चला जाए, थ chuck मार्केट में कोई सेयर्स बता है, हर परिस्ति के लिए, आपको एस्टॉक मार्केट में तयार रहना होता है, अगर यहां पाँ मूपर मूपर अपर बिल्कुल सही है, क्योंकि जब market उपर जाएगा तो निश्चित रूप से stock वी यहाँ पर जो fundamentally strong है वो निश्चित रूप से ऊपर जाएगे, लेकिन अगर यहाँ से stock market में कोई गिरावट आती है, कोई fall आता है, जैसे 1,000, 2,000, 5,000 का तो फिर यहाँ आपको लिए सुथपन हो सकता है, दोस्तों अभी जो stock है, वो कल stock 1000% तक का rally दिखा चुका है, ऐसे में यहाँ पर अगर market में कोई गिरावट आती है, तो निश्चित रूप से stock 20% 30% तक correct हो सकते है, यहाँ तक देखा गया है, अगर आप बात करें, विप्रो का, देकि विप्रो stock market में व विप्रो को टकर देने वाला कोई stocks नहीं है, आप कोई भी stock ले लें, लेकिन विप्रो को टकर देने वाला कोई stock नहीं है, विप्रो इतना return दिया है, अपनी investor को माला पाल किया है, लेकिन अगर बात करें, विप्रो के stock का देखे कितना volatile रहा है, 1967 में हियर स्टॉप मातर 3 रूपीज का हुआ करता था जहां से हियर स्टॉप 2000 इस भी में 385 रूपीज पे गया था और 385 रूपीज से इस्टॉप गिर कर गया अगले 2 साल में मातर 30 रूपीज करा गया था यहां पर अगर कोई आल टाइम हाई मार्केट में 1 लाप रूपीज इंवेस्ट क्या होता उनके पास सिर्फ 7 से 8 थाजिंट रूपीज बचा रहता मतलब 1 लाप रूपीज का इंवेस्टमेंट और यहां पर मातर 7 से 8 थाजिंट रूपीज उनके पास हाथ में रहता तो समाच चाहिए इतना बड़ा investment पे loss हो सकता है अगर आप आँख बंद करके invest करते हैं और वो इसे बिप्रो जैसे share में लेकिन ये आपका recover तब होता जब ये तो 2020 का rally आया देखिए ये जो bull rally है अभी bull rally खत्म नहीं हुआ लेकिन direct market ये ऊपर नहीं चलेगा market नीचे आएगा ऊपर जाएगा आप कर पाए जहां आप Bipro के बारे में बड़ी बाते कर सुनते है तो Bipro के बारे में ये भी जान लेजिए अगर कोई 2000 फाई पर यहां पास जाता तो उतका रिटरन अभी मातर 100% भी नहीं होता जिस विपरो के बारे हम बड़ी बारी बाते करते हैं यह विपरो जो बड़ी बारी बाते हम करते हैं वो रिटरन दिया था 2000 इस भी तक में ही इधर पेपरो पिछले बेश साल में कोई खास रिटरन नहीं या 500,000% रिटरन दिया होगा यहीं बहुत है वहीं निफ्टी की बात करते हैं अगर देखिए लॉंग टार में देखिए राथ निफ्टी भी कार्फी बॉलेटाइल रहा है अगर यहां पर देखिए बात करें हम पीछे जाएं तो 2020 का जो करेक्शन है उससे पहले देखिए निफ्टी डैरेक्ट उपर नहीं गया देखिए उपर गया यहां से 12,000 से गिर करके फिर 10,600 आया फिर से 12,000 गया और 12,000 की बात यहां पर एक बड़ी गिराबर देखने मिल रही है डेविडिल 0.26% है देखिए एक रेटिपो खेतां के बाए हम डेटेल विप्भी भी किये थे कंपनी काफी बेट इस्टेबलिश है अपने बिजनेस में चाहरा है पर मोटर सोल्दिंग 40% से एभव है यह जो काफी इंपॉर्टेंट बात है कि 40% का बसक्ता हम पर मो च्णरी अजितलो और सब्सक्राइब में सब्सक्राजबुषाल विजनेस है काफ्य आप 해 करते हैं में बात बात कहिए है और करो चाब मुप्रूर्ण एक पिम विज की, कॉंसा अदम, ओल्ड इंड मायरल, ब्रांडी और मैजिक मुमेंट बोर्ड का, ये चार ब्रांद है जो कि मिलिनियर ब्रांद है इस कंपनी के और कंपनी का जो कंटीन भी है, अर्ट पोर्सेस के लिए साथे साथ कंपनी के कंटीन भी है कंपनी के लिए, इस तरह से कंपनी का जो है काफी डैवर्सी फाइट रूप से आ रहा है, तो काफी बहत्रीन कंपनी का पेजिकरस है, और टॉप लाइन, बॉटम लाइन, ग्रोथ की बात करें, तो 2016 में अगर बात करें, अगर बात करें रिसेंट टाइम में, तो रिसेंट टाइम में सेल का प्राइस का जो चार्ट है, उसके नुसार रहा है, तो हम सपोर्ट और रेसिस्टेंस की बात है, तो सपोर्ट जो स्टॉक का है, वह 830 रूपीज, 830 के नीचे जाता है, क्लोजिंग डेसिस, तो आप यहां पर भायर कर सकते हैं, क्योंगी हो सकता है, बड़ा क्रेक्शन देखनी मिले, वहीं बात करें, रेसिस्टेंस का रिखें, 950 से ले करके 1000 तक, 950 से 1000 तक यह जो 50 रूपीज का रेंज है, यह रेसिस्टेंस का काम करेगा, जब तक 1000 के ऊपर अच्छे से स्टॉक सस्टेंग ने कर लाता है, तब तक आप इसमें बुलिस नहीं हो सकते हैं, तो कुछ इस तरह का सेनेरियो है, यहां पर स्टॉक को फिला पर ही जाना है, उसके बाद दूसरा जो स्टॉक है, वो है HLE Glass Court, काफी बहतरी बिजनेस, लेकिन दूस्तों बात करें, यह स्मॉल केप कमपनी है, तो स्मॉल केप कमपनी में तेजी चब होगा, तो 200-300% तक मूव करेगा, लेकिन जब करेक्शन होगा, तो 50% तक भी हो सकता ह है, तो यह सली है, इस स्टॉक में आपको थोड़ा सा गंसस रहना पड़ेगा, लेकिन स्टॉक पनामेटली काफी बहतरी नहीं है, यह सेक्टर भी उतना बला नहीं है, इसमें आपको लाज के कमपनीयां, बहुत बड़ी-बड़ी कमपनीयां देखने मिलेंगी, कुछ कमप प्लाइट, डिटर्न इकुटी तो काफी बहतरी नहीं है, चालिस परसें से भी जादा है, परमूट सोलिंग 71.3% कोई भी सेर प्लेज रही है, डेट विकेटी 0.43 का है, और टूटल डेट की बात करें तो 73.6 करोड का है, और डिजर 140 करोड का है, इस तरह से कमपनी काफी ब मार्केट सेर रखती है, अपने सेक्टर में 60% मार्केट सेर रखना काफी बहतरी नहीं है, अपने एक मोनोपाली क्रिएट करना हुआ, वहीं बात करें टॉप लाइन और बॉटम लाइन ग्रोथ का, देखें, टॉप लाइन ग्रोथ, 2010 में मार्थ 45 करोड का से, जहां से बरक पर करके हो चुका है, यहां पर 52 क्रोड का 2021 में है, काफी जबरदस्त यहां पर प्रोपिट में जंप है, और काफी जबरदस्त सेल्स में भी जंप है, और वहीं बात का इंवेस्टर सेक्षन का, तो परमोटर के स्टेक इसमें लगातार कमपनी में भढ़ा है, तो 2018 से देख पोड का तो वह है 4,400, और जो रेसिस्टेंस है, वह 4,980 रूपीज से लेकर के 5,000, यह 5,000 एक साइक प्लोजिकल लेबल है, उस लेबल को अगर इसे प्राइस प्राद नहीं करता है, और प्लोजी बेसिस 5,000 के ओपर सस्टेंट नहीं होता है, तब तक आप बुलिस नहीं ह सकते हैं, तो जो यह ऊपर कड़ेंट है, यहां पर काम कर सकता है, अगर कोई बई गिरावट होती है, तो जो मुख रूप से यहां पर रेसिस्टेंस निकल के आएगा नीचे, दूसरा रेसिस्टेंस होगा 3,600, तो जब भी 10 प्रिवर्सल का साइन ने यहां से बुलिस होने का स्टाक अभी फिला साइडवेज है, तो जब भी इस निकल का सकते हैं, निसी तो जब भी 10 प्रिवर्सल का साइन यहां साइडवेज भी है, जैसे बुलिस होता है तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसके बाद जो तेसरा स्टाक है, वह है जेगी केमिकल से और फा काफी 23 फार्मा कंपनी है 13,000 रूप का मार्केट केड़ है और इंडिया की लिजी फार्मा स्वीटिकल कंपनी है और कंपनी का जो बीजनेस है वर्ल्ड फ्रेशा हुआ है जो ग्राफिकल प्रेजेंस में भी बात करें तो डॉमेस्टिक बीजनेस से 47% रवन्य आता है और 53% र साता है जहां पर इंटर्नेशनल बिजनेस में यूएस कनाडा मैक्सिको ब्राजील एरोपेन इम्यर उनाइटिट केंगड़ाप आस्टेरिया साथ अपरिका इस तरह से काफी जो गड़ा फुरकाली जो है कपनी का बिजनेस वर्ल्ड वाइड डैपर सीफाड है तो ऐसे कपनी के साथ निश्चितरुप से आपको रहना चाहिए लॉग टर्म में काफी बहत्तरी डिटर्न आपको मिलेगा बात करें डिवेंट का 0.94 परसेंट का है रिटरौन क्या प्रिटरौन क्या प्रिटी काफी सॉलीड है 20 परसेंट से एवब है परमोट जोनी 55.9 परसेंट है कोई और रिजर्व है 15794 क्रौर का काफी अच्छा खासा रिजर्व है नेट प्रोफिट 447 क्रौर का और वहीं बात करें टोड्म लाइन ग्रोथ और बॉटम लाइन ग्रोथ डोप लाइन ग्रोथ 2010 में 749 क्रौर का चील था जो की बड़कर करेंगा 2049 क्रौर का近शनल एपतर से प्रॉटम लाइन काफ़ी जबरदस्त ग्रोथ हुआ है अगर इन्वेस्टर सेक्शन की बात करें तो जो सारी कंपनियों का अगर आप चेक करेंगे तो अपरेटिंग एक्टिविटिस केस फ्लो लगातार पॉजिटिव रहा है यहां पर देख लिए रिट को खैदार का भी पॉजिटिव तो मतला हम आईसे कंपनियां हैं चूचके करके लाते हैं जो फंडामेंटली आपके लिए काफ़े सॉलिड हो अगर जेगी केमिकार्स के चार्ट की बात है तो जो नेरिस्ट सपोर्ट है वो है 1600 इसका सपोर्ट लेवल होगा और यहां पर एसिस्टेंस लेवल की बात है तो 1,940 से लेकर के 2,000 देखें यह सैक्रोलोजिकल लेवल है 2,500, 1,000 इसको समाझना होगा तो 2,000 के ऊपर जब त तब तक आप बुलिश नहीं होसकते और यह तिनु स्टॉक अभी साइडवेज है तो जब तक साइडवेज है तो थोड़ा सवेट के जिए अगर नीची के और सपोर्ट को ब्लीट करता है तो थोड़ा बहुत क्रेक्शन दिखा सकता है अगर ऊपर ब्रेक करता है तो हम बहुत ही चीप प्राइस का मिला फनामेटली जो सॉलिड स्टॉक है तो उस समय इंवेस्ट केजिए यह तीनों स्टॉक फनामेटली काफी सॉलिड है जिसमें आप लॉंग टर्म के लिए इंवेस्ट करते हैं और कपनी के बिजनेस पे हमेशा ध्यान रखना है कभी में बिजन पर लाइक और शियर चलूर किजेएगा